नमस्कार, प्रणाम, मैं मधुबाला, आप देख रहे हैं ek news24।
राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के करीबी रहे कदावर नेता shyam rajak ने राष्ट्रीय जनता दल से इस्तीफा दे दिया है। पिछले पाँच छह माह में राजद छोड़ने वालों में shyam rajak नौवें नेता हैं। चार दशक से बिहार की राजनीति में सक्रिय shyam rajak का राजद से रिश्ता तोड़ना महज राजनीतिक घटनाक्रम नहीं है, इसका एक बड़ा संदेश भी है। shyam rajak ने लालू प्रसाद यादव को संबोधित अपने पत्र में कविता के अंदाज में चार पंक्तियां ही लिखी है, लेकिन उसके गहरे निहितार्थ है। सीधे सीधे राजद में अपने साथ धोखा होने का उन्होंने आरोप लगाया है। हालांकि shyam rajak ने अभी यह खुलासा नहीं किया है कि उनका अगला कदम क्या होगा, लेकिन जदयू ने उनका स्वागत किया है। वहीं राजद का दावा है कि shyam rajak के जाने का कोई असर पार्टी पर नहीं पड़ेगा। लालू प्रसाद के राजनीतिक उत्कर्ष के दौर में उनको सहयोगी राम श्याम की जोड़ी मशहूर थी। इनमें से रामकृपाल यादव पहले ही भाजपा के साथ हो चुके हैं और एक बार फिर shyam rajak ने भी लालू प्रसाद से किनारा कर लिया है। वे पहली बार 2009 में राजद छोड़कर जदयू में शामिल हुए थे। करीब 11 साल जदयू में रहते खाद्य आपूर्ति उद्योग समेत कई महकमों के मंत्री भी रहे हैं। 2025 के विधानसभा चुनाव से पहले shyam rajak ने एक बार फिर पार्टी छोड़कर shyam rajak ने लालू प्रसाद यादव को बड़ा झटका दिया है। shyam rajak वर्ष 2020 में विधानसभा चुनाव के ठीक पहले बड़ी उम्मीद लेकर राजद में लौटे थे। सरकार में मंत्री रहते उन्होंने जदयू से इस्तीफा दिया था। तब तेजस्वी यादव ने खुद उन्हें दल में शामिल कराया और राजद का राष्ट्रीय महासचिव भी बनाया। हालांकि अब भी वे इसी पद पर थे, लेकिन पार्टी में खुद को हाशिए पा रहे थे। पिछले विधानसभा चुनाव में उनके क्षेत्र फुलवारी शरीफ से उन्हें टिकट नहीं मिला। लोकसभा चुनाव में उन्होंने समस्तीपुर से चुनाव लड़ने का मन बनाया, लेकिन अवसर भी नहीं मिला। राज्यसभा चुनाव की बारी आई तो यहां भी उन्हें खाली हाथ ही रहना पड़ा। लगातार इन तीन धक्कों से आहत Rajak ने अंततः राजद से रिश्ता तोड़ लिया है। राजनीतिक जानकारों की माने तो चंद्रशेखर के सहयोगी रहे shyam rajak के पार्टी छोड़ने से राजद को नुकसान होगा। shyam rajak राष्ट्रीय स्तर पर धोबी समाज के संगठन से जुड़े हैं और वंचित समाज में उनकी अपनी पैठ है।
shyam Rajak के पूर्व वृषिन पटेल, पूर्व सांसद अशफाक करीम, पूर्व डीजीपी करुणा सागर और रामा सिंह राजद छोड़ चुके हैं। इनमें से अशफाक करीम अब जदयू में हैं। बिहार विधानसभा के बजट सत्र के दौरान चार विधायक चेतन आनंद, नीलम देवी, संगीता कुमारी और प्रहलाद यादव भी राजद छोड़ एनडीए के पाले में आ चुके हैं। shyam rajak ने राजद से इस्तीफे के बाद पत्रकारों से बातचीत में कहा है कि फुलवारी शरीफ का जो विकास होना चाहिए था वो नहीं हुआ, इसका मुझे बहुत ज्यादा दुख है। यहाँ की जनता को भी इसका बहुत ज्यादा दुख है। मैं कल तक आरजेडी का सदस्य था, अब मैंने इस्तीफा दे दिया है। मेरे पास सारे विकल्प खुले हुए हैं। अपने विजन को मंजिल तक पहुंचाने के लिए किस दल के साथ काम करूं, इस पर विचार करूंगा।
फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।